दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आप सभी जानते हैं आजकल शराब की जो लत है उससे कैसे छुटकारा पाया जा सकता है। आज हम आपको बताएँगे Pandit Pradeepji Mishra द्वारा बताया गया एक नुस्खा जिससे कि आप शराब की जो लत है उससे कैसे छुटकारा पा सकते हैं, कैसे शराब को हमेशा के लिए अपने आप से, अपने जीवन से दूर कर सकते हैं। शराब की वजह से अनेक ऐसे परिवार हैं जो बर्बाद हो चुके हैं, अनेक ऐसी फैमिली है जो बहुत ही ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना कर रही है। तो आज हम आपके लेकर आए हैं एक बहुत आसान नुस्खा जो आप सभी कर सकते हैं, यानी कि शराबी व्यक्ति कर सकता है। तो आइए जानते हैं आपको करना क्या है। दोस्तों, एक लोटे में आपको पानी लेना है। आपको नॉर्मल पानी यानी कि तांबा का जो लोटा होता है, तांबे के लोटे में आपको पानी लेना है। उस तांबे के लोटे को पा, में पानी लेकर आपको एक रुद्राक्ष डालना है। जी हाँ दोस्तों, रात को आप एक रुद्राक्ष डाल दीजिए, यानी कि उसे रात एक पान एक लोटा ले लीजिए जिसमें रुद्राक्ष नहीं, आपको दोस्तों रुद्राक्ष का जो फल होता है वो आपको डालना है, क्योंकि रुद्राक्ष आपको मार्केट में नकली मिल सकते हैं, लेकिन जो फल होता है वो ओरिजिनल मिलेगा। उस लोटे का जल को सुबह आप नहा धोकर भगवान शंकर पर अगर आप अर्पित करते हैं और आधा जो पानी होता है, यानी कि आधा लोटा भगवान को चढ़ा दीजिए और आधा अगर आप खुद सेवन करते हैं, यानी कि शराबी व्यक्ति सेवन करता है, तो इस एक लोटे के जल से सारी समस्या का हल होगा। साथ में दोस्तों, शराब की जो लत है, शराब कोई भी व्यक्ति पीता है उसे हमेशा के लिए दूर हो जाएगा और हमेशा के लिए शराब से छुटकारा पा लेगा। अब बात करते हैं दोस्तों, जो रुद्राक्ष का फल है वो अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो हम आपको ये नंबर दे रहे हैं। इन नंबर पर अगर आप कॉल करते हैं तो इन नंबर आपको घर पर ही ये रुद्राक्ष का जो फल है वो प्राप्त होगा। और थैंक यू सो मच.